नमस्कार, बिहार 24 सच से सामना के सभी दर्शकों का अभिनंदन। मैं हूं कन्हैया ठाकुर। अभी हमारा विशेष कार्यक्रम चल रहा है, नगर परिषद झंझारपुर का चुनाव है और ये कार्यक्रम मेरा है एजेंडा 2023। आज के कार्यक्रम में हमारे स्टूडियो में जो शख्स आमंत्रित हैं वो झंझारपुर नगर पंचायत के आज के तिथि में भी निवर्तमान मुख्य पार्षद हैं। पहले तो मैं उनका स्वागत करता हूं। स्वागत है मुन्ना बाबू उर्फ वीरेंद्र नारायण भंडारी जी।
आपके चैनल को भी बहुत बहुत धन्यवाद जो आप इस चुनावी समय में समय निकाल के मेरे लिए दो मिनट का समय दे दे रहे हैं, इसके लिए आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामना।
आपकी सारी धन्यवाद ठीक है, बहुत अच्छी अच्छी तरीके से आपने धन्यवाद दिया, मैं स्वीकार करता हूं, हमारे दर्शक भी स्वीकार करते हैं। लेकिन हमारे दर्शक आपको विशेष रूप से देखना चाहते थे, सुनना चाहते थे, वो इसलिए कि आप उस पद को सुशोभित कर रहे हैं। नगर पंचायत के निवर्तमान मुख्य पार्षद हैं आप आज के तिथि में, और नगर परिषद के वर्तमान में पंद्रह ऐसे मुख्य पार्षद के प्रत्याशी हैं जो जिस पद पर आप हैं उसको पाने के लिए एड़ी चोटी एक लगाए हुए हैं। फिर आपने उस चुनावी दौर से खुद को क्यों बाहर कर दिया?
देखिए, इससे पूर्व में सामान्य सीट था यहाँ नगर पंचायत के मुख्य पार्षद का, तो मैं यहाँ का मुख्य पार्षद बना और बड़ी खुशी मिलती है कि मैं अपने कार्यकाल में ही नगर पंचायत को नगर परिषद में उत्क्रमित करवाया। यह बहुत खुशी की बात है। हमको बड़ी बड़ी सफलता भी मिली है इसमें कि जिस दिन हम निर्वाचित हुए थे 2017 में और उप मुख्य पार्षद के रूप में मैं यहाँ निर्वाचित हुआ था 2017 में, उस दिन मैं टीवी चैनल पर प्रेस मीडिया में यह बोला था कि इस पंचवर्षीय में झंझारपुर को नगर परिषद का दर्जा हम दिलवाएंगे,
जी जी, वो वीडियो हमारे पास भी है, आपने बोला था।
और इस यह पाँच पाँच साल में हमने करके दिखाया। और यहाँ पैंतीस साल चालीस साल से यह झंझारपुर कभी एनएसी के रूप में जाना जाता था या नगर 2002 से हम लोग नगर पंचायत के रूप में जा, जाने जाते थे। आज यह नगर परिषद देखने को मिला है। बड़ी सौभाग्य मिल हमको मिला कि अपने कार्यकाल में इस झंझारपुर को नगर परिषद के रूप में भी हमने देखा।
यह तो सौभाग्य की बात है, आपका कार्यकाल कैसा रहा उस पर हम जाते हैं, लेकिन नगर पंचायत में इतनी बड़ी भूमिका, नगर परिषद बनाने में सारा श्रेय, उसके बाद नगर पंचायत के मुख्य पार्षद के प्रत्याशी पद से खुद को अलग क्यों किए, ये मुद्दा रह गया।
अभी नगर परिषद जब से झंझारपुर बना है, यहाँ मुख्य पार्षद और उप मुख्य पार्षद का पद महिला के लिए आरक्षित हो गया।
जी जी
तो सबसे पहले मैं आपके टीवी चैनल के माध्यम से मैं सभी नगरवासियों को यह बताना चाहता हूँ कि मेरी पत्नी भी जॉब में है। एक महिला उम्मीदवार के रूप में मेरी माँ जो पूर्व अभी निवर्तमान रूप में पार्षद थी वार्ड तेरह से, और माँ का उम्र भी काफ़ी ज़्यादा हो गया है, अस्वस्थ शरीर से अस्वस्थ भी रहती है।
जी जी
और अभी का चुनावी जो समर आ गया था और जितनी ये लंबी अब दूरी हो गई है कन्हौली से लेके बलभद्रपुर झंझारपुर स्टेशन, उसमें माँ का स्वास्थ्य के रूप में शरीर अलाउ नहीं कर रहा था।
जी
हमने डॉक्टर से भी उनका चेकअप सब करवाया, अगर रिपोर्ट सही आता तो हम निश्चित रूप से प्रयास करते, उम्मीदवारी देते, लेकिन हम अपने माँ के स्वास्थ्य को देखते हुए मैं उम्मीदवार अपने यहाँ से नहीं दिया।
बहुत ही स्पष्ट शब्दों में आपने अपनी बातों को रखा। इतने स्पष्ट बात की लोग हमारे दर्शक भी उम्मीद नहीं कर रहे थे। एक पुत्र का जो धर्म होता है वो आपने निभाया है। मुख्य पार्षद प्रत्याशी के पद से स्वयं को अलग रखा, जो कि पंद्रह लोगों का ड्रीम है, और आप उस पद को सुशोभित कर चुके हैं। इस चुनाव में आपकी भूमिका कहाँ तक सीमित है?
देखिए, अभी मैं वर्तमान में वार्ड नंबर नौ से वार्ड पार्षद के पद पर नामांकन किया हूँ, अभ्यर्थी हूँ।
जी।
एक शौक ज़रूर था जो यह इस नगर से या इस समाज से मुझे 2012 से राजनीति करने की शुरुआत हुई थी, आशीर्वाद मिला था 2012 में प्रथम बार। अढ़ाई साल मैंने वार्ड पार्षद रहा, पाँच साल उप मुख्य पार्षद रहा और अढ़ाई साल मुख्य पार्षद के रूप में नगरवासी के आशीर्वाद से हमने अपने दायित्वों का निर्वहन किया, सेवा किया। अगर हो सकता है हम सेवा के दरमियान में अगर कोई त्रुटि रह गई होगी तो हम समस्त नगरवासियों से माफ़ी मांगते हैं। जो कार्य करने में हो सकता है कहीं हमसे भूल हुई होगी, इसलिए हम माफ़ी भी मांगते हैं। जहाँ तक सेवा की बात रही तो जैसे मैं मुख्य पार्षद या उप मुख्य पार्षद या वा, एक वार्ड पार्षद के रूप में 2012 से मैं सेवा करते आया हूँ, तो अभी भी मैं वार्ड पार्षद के रूप में नामांकन किया हूँ, अभ्यर्थी हूँ। पुनः जनता से मैं आशीर्वाद की अपेक्षा करता हूँ और अनवरत उनको यह कहीं नहीं महसूस होगा जो कल Chairmain के रूप में यह सेवा ऐसे देते थे, आज वार्ड पार्षद में इनकी सेवा कमज़ोर हो गई है। यह कहीं नहीं हम फील होने देंगे यहाँ के नगरवासियों की को, जो मैं आज एक वार्ड पार्षद के पद पर हूँ, हमसे यह सेवा संभव नहीं है। चाहे पटना की सेवा हो या दिल्ली की सेवा हो या अस्पताल जाने की सेवा हो या किसी सरकारी विभाग में पैरवी की सेवा हो, हम सेवा देने के लिए अनवरत तैयार हैं। हम नगरवासी को कहीं से भी कोई कमी की महसूस नहीं होने देंगे।
आपने सेवा भावना के बारे में बहुत सारी बातें बताई, कहते कहते आप थोड़ा भावुक भी लग रहे थे। स्वाभाविक है, वर्ष 2012 से अब तक आप अपने वार्ड को सींच रहे हैं, इस बार भी इसलिए अपने वार्ड को सींचने के लिए आप चुनावी मैदान में आए हैं। मैं अपनी बातों को आगे बढ़ाने से पहले आपसे संक्षेप में यह जानना चाहूँगा कि आज जब आप मुख्य पार्षद प्रत्याशी स्वयं नहीं हैं, आपने क्या माइलस्टोन खींचा है? आप जो काम किए हैं उसमें मुख्य काम ऐसा क्या है, उसके बारे में थोड़ा विस्तार से हमारी जनता को बताएं ताकि जनता उसको जज कर सके जो मेरा नगर पंचायत पूर्व में इस तरह से विकसित हुआ है और जो आने वाले अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी एक लेसन मिले कि मैं क्या करूंगा। आप अपने कार्यकाल का मुख्य जो जिस पर आप गर्व कर सकते हैं वैसा क्या काम आपको दिखता है?
देखिए, हमारे हिसाब से 2002 से नगर पंचायत का जब से गठन हुआ और चुनावी प्रक्रिया की शुरुआत हुई, तो यह लगता है जो नगर नगर परिषद का इस बार प्रथम चुनाव है तो पांचवा कार्यकाल आ रहा है झंझारपुर नगरवासियों को के समक्ष। और सबसे पहला मैं यह बता दूं, जो यहाँ के समाज के आशीर्वाद से कई मुख्य पार्षद बने, उप मुख्य पार्षद बने, कई लोग पार्षद बने। आज तक झंझारपुर नगर पंचायत कहिए या उत्क्रमित नगर परिषद का कार्यालय नहीं था,
कार्यालय नहीं था
जो इस समाज को कार्यालय सेवा के रूप में आज कोई सर्टिफिकेट बनवाना है, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र बनवाना है या कोई किसी सरकारी योजना का लाभ लेना है, तो कभी यह कार्यालय बाजार में भाड़े के मकान में चलती थी, कभी लंगड़ा चौक पर चलती थी, कभी अनुमंडल के द्वारा दिया गया दो रूम में चलती थी। जब वो रूम खाली होने, कितने बार नोटिस आया वहाँ खाली करने के लिए।
कभी टावर पर चलती थी,
और जब मैं मुख्य पार्षद बना, हाँ, किरण देवी जब मुख्य पार्षद बनी थी तो आधारशिला उन्हीं के द्वारा रखा गया था। लेकिन उनके बाद हमको लगता है जो सात साल सोना मंडल भी यहाँ की Chairmain रही, इसके बाद
वो आधारशिला के बाद ही लटका रह गया था।
यहाँ उषा देवी भी मुख्य पार्षद के रूप में रही। लेकिन प्रशासनिक भवन बनवाने में किसी का हिम्मत नहीं काम कर रहा था, जो इसमें हम इस काम में अपना हाथ हम बढ़ाए और मैं Chairmain बना तो सबसे पहले मैं उस प्रशासनिक भवन को आज तीन मंजिला बन के तैयार है। सत्ताईस वार्ड पार्षद इस नगर नगरवासियों के आशीर्वाद से जीत के यहाँ आएंगे, उनके लिए भी सभा कक्ष, मुख्य पार्षद का कक्ष, उप मुख्य पार्षद का कक्ष आज सब बन के तैयार है। आगे की सोच रख के मैं सारा तैयार करवा दिया।
चलिए, ये एक गर्व की बात है। दूसरी
और इस शहर में एक भी कन्वेंशन सेंटर नहीं था, जो किसी बड़े बड़े कार्यक्रम का आयोजन होता है, सांस्कृतिक कार्यक्रम हो या किसी राजनीतिक कार्यक्रम हो। शीर्षत कपिल शीर्षत कपिल अशोक जी यहाँ के जिला पदाधिकारी थे। मैं राजनीतिक रूप से माननीय मंत्री महोदय का सहयोग लेके उनसे झंझारपुर खेल मैदान, जिसको हम लोग ललित कर्पूरी स्टेडियम कहते हैं, ट्रेजरी के सामने नगर पंचायत झंझारपुर के नाम से लगभग साढ़े तीन कट्ठा जमीन आवंटन करवाया और उसमें आज सम्राट अशोक भवन, मधुबनी जिला का पहला सम्राट अशोक भवन मेरे कार्यकाल में स्वीकृत करवा के यहाँ भवन बन के आज तैयार है।
जी जी, तैयार है।
हाँ, जहाँ तक सड़क की बात हो तो आप भी आप भी इसी नगर के हैं, इसी समाज के हैं। बेलाराही लाल पटवा गाछी से और हॉस्पिटल रोड तक दो यूनिट में आज 2012-13 से यह सड़क हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, न्यायालय का चक्कर लगाते लगाते हम लोग समझते थे बनेगा या नहीं बनेगा, कितने बार पैसा वापस हुआ, फिर हम लोग मंगाते थे। मुझे गर्व होता है कि मैं अपने कार्यकाल में वो भी सड़क का निर्माण करवा लिया। कसेरिया कसेरिया पोखर से अकलू पासवान घर होते हुए कमला तटबंध। हिंदू समाज में हम लोग दाह संस्कार में जिनको अपना भूमि नहीं कम है तो लोग नदी के किनारे दाह संस्कार करने के लिए जाते हैं। वहाँ लोग पानी में जाते थे पहले बरसात के समय में, आज चार चक्का से सीधा पहुँच जाते हैं वहाँ उस सड़क को के बनने से।
कहाँ पर?
कसरिया पोखर से अकलू पासवान होते हुए कमला तटबंध, यह वार्ड पुराना वार्ड दस और ग्यारह में अभी पंद्रह और सोलह में यह सड़क पड़ती है।
जी जी।
जहाँ तक जल निकासी की बात है, थाना चौक से सुखेत सीमा आईटीआई की ओर आरसीसी नाला का निर्माण करवाया, कुछ भाग में और उसको आगे बढ़ना है, राशि की कमी हुई उसमें। अब जनता का आशीर्वाद फिर मिलता है, फिर आगे हम लोग सोचेंगे। अपने कार्यकाल में 200 से अधिक सड़कें का निर्माण करवाया, यह भी गौरव हमको प्राप्त हुआ। जबकि कोविड नाइन्टीन में हमको ढाई साल में केवल सवा साल कार्य करने का मौका मिला और उस सवा साल में मैंने इतने कामों को अंजाम दिया। आज नगर पंचायत में अगर कोई कचरा गाड़ी कहीं सड़क पर निकलती है तो यह गौरव मुझे मिलता है कि मैंने उसको खरीद करवाया।
हाँ, एक काम हमसे मतलब इच्छा रहते हुए भी सरकार से मैं भी कई बार पत्राचार किया, लेकिन सरकार का वहाँ कहना था कि नदी के किनारे हम मुक्तिधाम आश्रम का निर्माण करवाएंगे, बज-, बजाबते सरकारी भूमि वहाँ उपलब्ध हो। झंझारपुर में कहीं सरकारी भूमि उपलब्ध नहीं हुई। हम लोग कुछ आगे की सोचे हुए हैं। अब जनता के आशीर्वाद मिलते ही इस पर हम लोग आगे, अभी घोषणा मैं नहीं करूँगा, इस आशीर्वाद के बाद हम लोग आगे की सोचेंगे। लेकिन यह सबसे अहम चीज़ है जो मुक्तिधाम आश्रम का निर्माण कमला बलान तटबंध के बगल में हो, ताकि मैं रहूं या न रहूं, कल हो के कोई देखेगा तो हमारे पिताजी या दादाजी का नाम उस पर रहेगा। तो यह मुझे
आप इशारों ही इशारों में अपनी आगे की योजना को भी बताया और बड़े निर्भीक तरीके से अपने किए गए कार्यों के बाबत संक्षेप में ही, लेकिन किस बात पर आपको गर्व है उनको बताया, कहाँ छूट रहा है, क्या छूट रहा है तो मुक्ति धाम के बारे में बताया। आपने इशारों इशारों में अंत में इतना बता दिया है कि मैं रहूं या न रहूं उस जगह पर, और उससे पहले उन्होंने बताया कि सरकारी ज़मीन नहीं है, मतलब आप अपने तरफ से कोई अरेंज कर रहे हैं ज़मीन।
प्रस्तावित है हम लोगों के नज़र में।
प्रस्तावित है, मुख्यतः खुल ही गया। और इस चु-, इस चुनाव में वो आप सिर्फ वार्ड पार्षद के रूप में हैं अभी चुनाव में जो लड़ रहे हैं, लेकिन आपकी जो सोच है आगे आने वाले वर्षों में, आप पिछले जो आपने किया है वो सोच मुख्य पार्षद के रूप में ही आपका विकसित है और आगे भी आपने मुख्य पार्षद के रूप में ही बताया है जो कि मैं रहूं या न रहूं या फिर झंझारपुर ऐसे डेवलप होगा। तो सिर्फ वार्ड पार्षद का चुनाव लड़ते हुए आपको यहाँ की जनता क्या King Mekar की भूमिका में जो देख रही है उसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, King Mekar की भूमिका में आप लोग, यह मीडिया का शब्द आता है, हम उतना अर्थ तो नहीं जानते हैं King Mekar का अर्थ क्या होता है, लेकिन मैं जनता से ज़रूर यह अपील करूंगा कि निर्भीक होकर जो सही उम्मीदवार हो, जो सबसे पढ़ा लिखा उम्मीदवार हो, जो आपकी बात को सदन में उठावे, आपकी बात समस्या का समाधान करे, जिस पर किसी तरह का दाग नहीं लगा हो, स्वच्छ छवि का हो, ऐसे उम्मीदवारों का चयन जरूर नगरवासी करे और अपना आशीर्वाद दे।
धन्यवाद, आपने बड़ा अच्छे तरीके से अपील को किया है। और मैं आपको मैं बता दूं कि हमारा जो ये कार्यक्रम है एजेंडा 2023, इसका मुख्य उद्देश्य यही है कि आप जब भी अपने चुनाव का मत डालने के लिए जाएं, प्रत्याशी का चयन करें, चाहे वार्ड पार्षद का चयन करें या मुख्य पार्षद का या उप मुख्य पार्षद का। सही प्रत्याशी के चयन करने में आपको कहीं कोई कंफ्यूजन हो तो हमारे इंटरव्यू के देखें, आप जज करें सही प्रत्याशी को चुनने के लिए, यही मेरा प्रयास है। आप पूर्व निवर्तमान मुख्य पार्षद को भी सुना, इनको धन्यवाद भी देते हैं। और अगली कड़ी में अगला प्रोग्राम, अगला एजेंडा 2023 में किसी से मिलवाने के लिए मैं पुनः प्रस्थान कर रहा हूं। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए और आप स्वस्थ रहें। धन्यवाद।